Hello friends, welcome to my new vlog. आज मैं आपको अपने वीलॉग में शिमला की सैर करवाने वाली हूँ। आप लोगों ने बहुत सारे वीलॉग देखे होंगे और ख़ुद भी बहुत बार शिमला गए होंगे। मेरे वीलॉग में डिफरेंट ये है कि एक तो ये फैमिली ट्रिप है और दूसरा छोटे बच्चे के साथ है, जो सेकंड टाइम इतने लॉन्ग Trip पे जा रहा है, क्योंकि हमारे घर से शिमला तक का जो डिस्टेंस है वो आठ घंटे का है। तो मैं आपको ये बताऊँगी कैसे मैनेज किया मैंने और कैसे करना है आपको, ठीक है। और जो सेकंड पॉइंट है मेरी, इसमें मैं तीन वीडियो डालने वाली हूँ। फर्स्ट में मैं आपको शिमला और कुफरी दिखाऊंगी और ये बताऊंगी कि कहाँ कहाँ क्या है और कितने पैसे लगेंगे और बच्चे के साथ जाना है या नहीं जाना, ठीक है। और सेकंड वाले में मैं आपको महाराजा का किला दिखाऊंगी जो बहुत ही सुंदर लगा था मुझे। और थर्ड के थर्ड वीडियो में मैं आपको पिंजौर गार्डन दिखाऊंगी जो चंडीगढ़ के पास पंचकुला लोकेशन पड़ता है। है तो पिंजौर के नाम से ही, मैं आपको सिर्फ डिस्टेंस प्लेस का नाम मेंशन कर रही हूँ, चंडीगढ़ पिंजौर, ठीक है। और क्योंकि काफ़ी लोग ज़रूरी नहीं है नॉर्थ से ही हैं, कुछ लोग साउथ से भी वीडियो देखते हैं इस वीडियो। और जो हमने होटल लिया था यहाँ पे, हम लोग मेनली शिमला माल रोड पे देते हैं। सब लोग प्रेफर करते हैं कि माल रोड के पास हो, क्योंकि वहाँ पे लेने का फ़ायदा ये होता है कि माल रोड शाम को आराम से घूमा जाता है। बट इस बार फैमिली Trip पे थे तो हमने कंडा घाट होटल लिया, जो बिल्कुल ही बीच में पड़ता है शिमला से, चहल से और कुफरी से इक्वल ही डिस्टेंस पे हमारे होटल से शिमला था और चहल था और कुफरी था। और जहाँ हमने कंडा घाट में होटल लिया है वो बिल्कुल ऐसी प्लेस पर था कि बिल्कुल शांति थी, रिलैक्स की वजह से हम लोग गए थे, तो रिलैक्सेशन की वजह से कोई भाग दौड़ नहीं थी, कोई शोर शराबा नहीं था, बिल्कुल शांति। और लोन भी उसमें हमें प्रोवाइड किया हुआ था, तो एक नंबर का अच्छा होटल था अगर आपको रिलैक्स रिलैक्स के लिए जाना है तो। फर्स्ट डे जब हम पहुँचे तो उस दिन तो हमने कुछ नहीं घूमा, रेस्ट ही किया, क्योंकि आठ घंटे का सफ़र किया था, बच्चे के साथ था और बच्चा वॉमिट वगैरह सब करता है और हम भी खुद थक जाते हैं, ठीक है। इसके साथ मैंने बच्चे के लिए डायपर, एक्स्ट्रा कपड़ों कपड़े के साथ साथ अपने हैंडबैग में खाने पीने का सामान, पानी की बोतल, उसके पोटी के लिए अलग से पानी, ये सब लिया था। और साथ ही साथ अपने लिए भी एक साफ़ कपड़ा लिया था कि अगर वो वॉमिट करे तो अपने कपड़े साफ़ कैसे करने हैं मैंने, और उसके लिए एक्स्ट्रा कपड़े लिए थे और एक दो पॉलीथीन भी एक्स्ट्रा लिया था ताकि डायपर डालना पड़ जाए, वॉमिट के है तो उसके लिए काम आ जाए। हम लोग उसके बाद शिमला गई, हमारा शिमला का है। हम लोग अपनी गाड़ी पार्किंग में लगा चुके हैं जो बिल्कुल लिफ्ट वाले पोर्शन के सामने पड़ती है, ठीक है। और लिफ्ट से हम गए, यहाँ पे सिर्फ दस रुपये पर बंदा चार्ज लगा और कोरोना टाइम है तो मास्क लेना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे नोटिफिकेशन लगा हुआ था कि अगर आप दिल्ली से आ रहे हैं तो वोल्वो का बस का टाइम क्या है और कितने चार्जेस हैं। मेरे ख्याल से थाउजेंड रुपीज़ चार्जेस हैं आने जाने के लिए, आप पढ़ सकते हैं। यहाँ से हम लिफ्ट लेके एक कवर कर चुके हैं, एक ही बार के दस रुपये लगते हैं और जो बुजुर्ग के साथ शायद उनके सात रुपये हैं। ये सेकंड लिफ्ट है, दोनों एक ही का पार्ट है तो एक ही बार पैसे पे करने हैं। जहाँ आपकी लिफ्ट ख़त्म होगी साथ ही ये इंदिरा गांधी खेल स्टेडियम आ जाएगा।
यहाँ से हम लोग शिमला शुरू करते हैं। यहाँ बग्गीज़ भी मिल जाएँगे। अगर आपको बच्चे को उठाना नहीं है तो ज़्यादा चार्ज भी नहीं है, शायद हंड्रेड रुपीज़ चार्ज लेते हैं एक एक रूट ट्रैवल करने के। और इस दिन संडे था, कुछ हमें था कि आज माल रोड पे सारी शॉप्स हमें ओपन मिलेंगी और साथ ही साथ जो ब्रांडेड शॉप्स आगे जाके हैं वो सारी ओपन मिलेंगी। बट हमारे साथ कुछ अलग ही हुआ। यहाँ तो हमें लगा कि शॉप्स ओपन हैं सारी, ये अराउंड ग्यारह बजे का टाइम है, बिल्कुल ओपन हो चुकी है। हम लोग ग्यारह बजे पहुँच गए थे और शुरू कर चुके हैं। आप देख सकते हैं कुछ शॉप्स अभी क्लोज हैं और ये पुलिस वाले अंकल ने कहा है कि अपना मास्क मुंह पे लगा के रखो। आपको देखो, अब हम धीरे धीरे ऊपर चढ़ते गए चढ़ते गए चढ़ते गए। जहाँ हमने चढ़ाई शुरू की और ब्रांडेड शॉप आनी स्टार्ट हुई, देखा वो आज संडे का बंद है और क्लोज ही रहेंगी, सिर्फ कुछ ही खुली थी। लोकल मार्केट ना हर लोक माल रोड पे होती है, हर हिल स्टेशन पे होती है। इनके प्राइस बिल्कुल डबल होते हैं जो हमारी मार्केट से होते हैं। अगर यहाँ पे कोई बार्गेन करने वाला हो ना तो 200 वाली चीज़ ना सौ रुपये में भी लेकर आ सकता है। सिर्फ एक बार्गेन करनी आनी चाहिए यहाँ पर। ये रोड साइड वाली है, ये लोकल मार्केट तरफ जा रही है और ऊपर वाली ब्रांडेड शॉप शॉप्स की तरफ और जो ऊपर चर्च है वहाँ की तरफ। आगे जाके दो पार्टीशन हो जाएंगे, एक जाएगा ब्रांड शॉप की तरफ और दूसरा जाएगा चर्च के चर्च की तरफ। और अगर आपको चढ़ाई करनी है तो आप आराम से चढ़ाई वाले एरिया से चर्च की तरफ जा सकते हैं, अगर नहीं होती तो आप यहीं पे सीट पे बैठ सकते हैं। दो आ गए हैं हम रिजॉर्ट पे। ये थोड़ी सी चढ़ाई ज़रूर है, अगर आपके साथ कोई बुज़ुर्ग है और वो नहीं चल पा रहा है, बेटर है कि आप उसको नीचे ही बिठा के आएँ, क्योंकि चढ़ाई यहाँ से जहाँ से सामने वाली रोड से आ रही थी मैं, यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा चढ़ाई है। अगर कोई बुज़ुर्ग है तो उसको नीचे ही बिठा के आएँ, क्योंकि चढ़ना बहुत मुश्किल और पानी की प्यास बहुत लगती है। अगर क्योंकि मेरी मम्मा भी नीचे ही बैठ गई थी क्योंकि चढ़ना उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। ये है पूरा का पूरा रिजॉर्ट और ये हमारा तिरंगा झंडा। अब मैं आपको थोड़ा सा बच्चे के बारे में बता देती हूँ। ये मेरी गुड़िया है और ये बैलून से इसको मिल गया और ये खुशी खुशी घूम रही है, पॉपकॉर्न खा चुकी है ये। तो मैं बच्चों के बारे में बता रही थी क्योंकि अगर आप किसी भी हिल स्टेशन पे जा रहे हैं तो ये मत सोचिए कि हमारे यहाँ गर्मी है तो वहाँ पे वेदर का कुछ हिसाब नहीं होता, तो बेटर है कि आप हर टाइप के कपड़े रखें। अगर हमारे यहाँ गर्मी शुरू हो गई है तो गर्मियों के कपड़े भी रखें और थोड़ी सी ज़्यादा ठंड के भी रखें। और अगर आपको लगे कि और ज़्यादा ठंड होगी, क्योंकि रात के टाइम ठंडक होती ही होती है पहाड़ी एरिया में, तो उसके अकॉर्डिंग कपड़े पूरे रखें ताकि बच्चों को कहीं भी दिक्कत ना आए, उसकी तबीयत ना ख़राब हो। मैंने अपनी गुड़िया की कैप ठंडी वाली भी रखी थी, गर्म वाली भी रखी थी। और आप देखो इस टाइम सुबह का मौसम है और मैंने उसको गर्म कैप बनाई है, तो मतलब समझो कि यहाँ पे गर्मी है और वहाँ पे ठंडक है, उसको गर्म कैप भी चल रही है। और मैंने उसकी पतली इनर, मोटी इनर सॉक्स भी मैंने ठंडी वाली, गर्म वाली दो शूज़ रखे थे। मतलब मैंने हर टाइप का कपड़ा रखा था कि, कि मुझे ये ना हो कि वहाँ जाके कि ये मेरे पास था और ये मैं नहीं लेके आई और मेरे बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई। इसके साथ साथ अगर खाने पीने की बात करो तो अगर आपको लगता है बच्चा आपका कुरकुरे, लेज़, फ्रूटी, इसके अलावा कुकुम्बर, एप्पल जो भी खाता है ना, चाहे वो कोई भी सब्जी हो, फ्रूट हो, बनाना हो, चिप्स हो, फ्रूट, तो सब कुछ अपने पास रखें। ये नहीं पता बच्चा उसमें से क्या खा लेगा, क्योंकि हम बाहर जा रहे हैं, एकदम से बच्चे का मूड नहीं भी होता कुछ खाने का। तो कोशिश करें अपने पास हर सामान रखें। यहाँ पे हर कोई भी अपनी पिक्चर ले क्लिक करने में लगा हुआ है। और ये भी एक बिल्डिंग, ये जो रिज रोड पे है, ये भी बहुत पुरानी है, ब्रिटिश ब्रिटिश टाइम की है और हमारी गवर्नमेंट है कुछ को रिनोवेट कर चुकी है और बट उनकी मेंटेनेंस लगी करवाती रहती है। आप ये देख सकते हैं ये माल रोड पे जितने भी ब्रांडेड दुकानें हैं ये सब बंद हैं। आप यहाँ से वो देखेंगे तो ये भी जो पीछे बिल्डिंग गई है ये भी पुराने टाइम की ही थी, बट हमारी इंडिया की गवर्नमेंट है वो उसको मेंटेन करती रहती है ताकि मेंटेन भी रहे और पुरानी भी दिखती रहे और चलती भी रहे। आप ये खुद देखें कि सारी दुकानें बंद हैं यहाँ की। इसके अलावा अगर आपको पर्टिकुलर कुछ यहाँ का हिमाचल का कुछ खाना है, शिमला का कुछ स्पेशल खाना है, तो आपको यहाँ के लोकल बंदे से किसी पर्सन से पूछना पड़ेगा कि हाँ यहाँ पे कुछ स्पेशल क्या मिलता है और कौन सी शॉप पे मिलता है। अदरवाइज़ पेस्ट्री हो गई, केक हो गया, जूस हो गया, पॉपकॉर्न, आइसक्रीम, कुछ भी नॉर्मल खाना पीना खाना है जो हम लोग खाते हैं वो तो आपको सामने वाली शॉप जो बाहर ये माल रोड पे दुकानें बनी हुई हैं यहाँ से मिल जाएगा। ये हमारी जो इंडिया की गवर्नमेंट है ये इम्प्रूव कर रही है, जो पेंटिंग्स बना रही है अट्रैक्ट करने के लिए है ये सब। ये भी पुरानी दुकान है, आप खुद देखें इसके दरवाजे को लेके, बट लोगों ने अपनी दुकानें भी खोली हुई हैं और अपने घरों को मेंटेन भी किया हुआ है। एक तो यहाँ के रेट बहुत हाई हो चुके हैं और मेंटेन करना ही बेटर है। अगर आपको पर्टिकुलर कुछ खाना है तो बेटर है कि आप कुछ नॉर्मल खाने की बजाय रोटी सब्जी या कुछ भी खाने की जगह यहाँ के किसी बंदे से पूछ ले कि उसको क्या खाना है। ये मेरी गुड़िया को पेस्ट्री खानी थी <laughs> तो उसको पेस्ट्री के लिए वो लेट गई तो मैंने उसको आगे वाली शॉप से खिला दी थी और साथ में आइसक्रीम भी। बट उसको वो मान जाती है बात, अगर उसको कहो ना कि हाँ आगे वाली शॉप से खिलाएंगे तो वो मान जाती है और वो चुपचाप चल चली जाती है, पर खाती ज़रूर है। ये हम अब नीचे की उतराई पे आ गए हैं, माल रोड ऊपर का रिज रोड घूम के और जो भी ब्रांडेड शॉप की रोड थी उसको घूम के हम वापस जा रहे हैं लिफ्ट की तरफ। इसके बाद जैसे ही हम नीचे उतरेंगे इसके बाद हम लोग जाएंगे कुफरी वाली लोकेशन पे। कुफरी में अगर आप बात करेंगे तो दो तीन पॉइंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसमें क्या है, दो तीन पॉइंट के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल आता है जू। अगर आपने कभी नहीं देखा तो आप एक बार ज़रूर घूम कर, कोई ज़्यादा महंगी टिकट भी नहीं है उसकी, और बच्चे के साथ हो तो एक बार ज़रूर देखें। और एक है ऊपर एक लोकेशन बनाई हुई है जहाँ फ़िल्मों की शूटिंग होती है, बट वहाँ पे ये हल्की हल्की में बर्फ़ भी दिखी थी, ज़्यादा नहीं थी, हल्की हल्की कुछ बची हुई है। फिर कुछ टाइम पहले ही स्नोफॉल हुआ था, पर तो गर्मी का मेल्ट हो गई, बट कुछ बची हुई थी। अगर आप लोग जा रहे हैं तो कुफरी की मैं लोकेशन एक तो हो गई, जू हो गया, सेकंड हो गया, वहाँ पे क्या है फ़िल्मों की शूटिंग होती है और मेनली जब बर्फ़ पड़ती है तो लोग ऊपर जाके गेम्स वगैरह खेलते हैं और बर्फ़ से खेलते हैं। उसके लिए आपको नीचे से घोड़ा करना पड़ेगा और घोड़ा आपको ऊपर तक छोड़ के भी आएगा और ऊपर से नीचे लेके भी आएगा और चार्जेस भी वन टाइम है। अगर हो सके तो उस बंदे का नंबर भी ले लें जो आपको ऊपर चढ़ाई करके छोड़ के आएगा, क्योंकि आप अगर घूम चुके हैं तो उसको आपको कांटेक्ट करना ही पड़ेगा कि हाँ मुझे वापस लेने भी आ जा। और ऊपर जाके आपको जैसे गन से बैलून फोड़ने हैं, रिंग्स रिंग्स वाली गेम है, ये वाली नॉर्मल गेम है, पराठों की शॉप है, ऊपर जाके मैगी की शॉप है, ये सब शॉप ऊपर है। और जो मैंने आपको कहा है कि ऊपर शूटिंग का वाला पॉइंट है और मेनली लोग बर्फ़ देखने के लिए ऊपर जाते हैं। ये जू की बैक वाला एरिया है। हम लोगों ने जू पहले देखा हुआ था तो वो गुड़िया छोटी है तो अभी दिखाने का फ़ायदा नहीं था। यहाँ पे पीछे वाले पार्ट में हमें हिरन दिखे और मोंकी भी दिखे। आप ही देख सकते हैं हिरन आपको दिख रहे हैं और मोंकी भी यहाँ बहुत सारे हैं। यहाँ जाल लगा हुआ है। इसके बाद ये जू के पीछे एक छोटी सी रेस्टोरेंट टाइप लगा लो या शॉप टाइप लगा लो, यहाँ बनी हुई है। और यहाँ पे अपने खाने पीने का सामान बहुत ध्यान रखें क्योंकि यहाँ पे बंदर बहुत हैं, वो हाथ से छीन के सामान ले जाते हैं। ऐसा ही कभी भी जाखू मंदिर जाएं वहाँ भी अपना सामान, प्रसाद और फ़ोन, चश्मा ये सब संभाल के रखें क्योंकि बंदर इतने तेज़ हैं कि वो चश्मा तक उतार के ले जाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.